अलो दोस्तों नमस्कार स्वागत आप सभी लोगों का स्टरी आईक्यू पर स्टरी आईक्यू के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं मैं शुभम सर्थालिया एक और विशेप एक और टॉपिक पर बात करने के लिए आगया हूँ आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेस्बूक याँ टेलिग्राम के माध्यम से मिरसाथ करेक्ट कर सकते हैं कोई भी आपका डाउट है कोई आपकी क्वेरी है आप मुझसे पूछ सकते हैं इस विशेपे हम बात करने वाले हैं उसका संबंद मध्या प्रदेश से है तो मध्या प्रदेश का इंदोर जिले में उसका नाम अब बदल करके तांतिया मामा किया जा रहा है तांतिया मामा जो की एक स्वतंतरता सैनानी थे तांतिया भिल जिनका नाम था जने तांतिया मामा के नाम से जाना जाता था उनकी याद में उनको याद करते हूँ इनका नाम जो है वो इस रेलवी स्टेशन को दिया जाएगा साथ ही साथ चीफ मिनिस्टर आलसो एनाउस्ट देट जाएंट स्टेचू अफ जननायक तांतिया भिल भिल जो की एक भिल जनजातिय समाज से संबंद रखते थे और उन्होंने देश के स्वतंतरता संग्राम में जनजातिय समाज की और से एक एहम भूमी का निभाई है उन कि एक विशाल प्रतिमा भी जो है वो बनाई जाएगी पाताल पानी में उस जगे पे जहां पर उन्होंने अपने प्राणों का बलिदान दिया था तो उनकी याद में आप जानते हैं इसको अगर आप रिलेट कर पा रहे हो कुछी दिन पहले हमने बात करी थी जनजातिय ग स्वतंतरता सेंगराम में जो रोल था जो उनकी भूमिका थी उसको याद करते हुए उसको एक नॉलेज करते हुए जनजातिय गौरफ दिवस मनाया गया है 15 नवंबर उसके लिए दिन चुना गया जो की बेरसा मुंडा जो की God of Tribal Communities मने जाते हैं जिनको भगवान बेरसा क संतरता सैनानी जिन्होंने देश के लिए एहम भूमिका निभाई है उनको याद किया जा रहा है उनको respect जो है वो दिया जा रहा है तो पाताल पानी रिल्वे स्टेशन ये जो है ये मध्या परदेश के इंदौर में स्थित है इंदौर जिले में ये है अगर हम थुदा इस जाना जाएगा तो तांतिया मामा या तांतिया भिल कौन है जननायक तांतिया भिल जिनको कहा जाता है तांतिया was the member of भिल ट्राइट तो ये भिल जन जाती है समुदाय से भिल आदिवासी समुदाय से संबंध रखते हैं जो की indigenous आदिवासी community है and was born in gram बर्धा तहसील पंधना मध्या प्रदेश around 1840, 1840 में मध्या प्रदेश के एक परधना तहसील में इनका जनम हुआ था ये एक स्वदेशी आदिवासी समुद भिल जन जाती के सदस्य थे जन नायक तांतिया मामा भिल ये जो है इनों ने अंग्रेजों के खिलाफ अंग्रेजों की नीतियों के खिल पॉलेसिस थी जो इनजस्टिस था जो ब्रिटिश गवर्मेंट हिंदोस्तानियों के साथ और खास तोर पर जन जाती है समुदायों के साथ कर रही थी उसके खिलाफ इन्होंने एक क्लेरियन कॉल यानि के एक सपष्ट आवाहन किया था इन्होंने आवाज उठाई थी कि य जो नीतियां है यह जो काम है जो ब्रिटिश सरकार की पॉलेसी थी यह कितनी ज़ादा इक्सप्लॉट्टेटिव है हिंदोस्तान के लिए उसके विरुदिनोंने अवाज उठाई थी तो ब्रिटिश के अगेंस्ट इंजस्टिस कर रहे थे उसके अगेंस्ट इन्होंने जाती है कि पातालबानी डिल्विस्टेशन का नाम बदला जाए और साथ ही साथ जैसा मैंने आपको बताया कि मध्याप्रदेश सरकार निरंतर एक ट्राइबल आउट्रीच केम्पेन चला रही है जिसकी शुरुवात जन जातिये गौरफ दिवस के साथ में हुई थी जन जात सामाज को साथ जोडने का प्रयास किया जा रहा है आप जानते हैं मध्याप्रदेश में जो important tribes है उसमें भिल जाते हैं मुंडाज हैं गौंड है तो एक बड़े population एक बड़ी जन संख्या जन जातिये सामाज किया दिवासी सामाज की जो है वो मध्याप्रदेश के अंदर र मौंड महरानी रानी कमलापती के नाम पे रखा जाना इसके विशे में भी अपने बात करी थी कुछी दिन पहले हबीब गज रेलवे स्टेशन का नाम बदल के रानी कमलापती किया गया है साथ ही साथ आदिवासी समुदायों का एक प्रमुख ड्रिंक है एक पै है जिसको म भी थे और अब इस पहले ये इल्लीगल था लेकिन अब इसको टोटली लीगल कर दिया गया है है हैरिटेज लिकर के रूप में विरासत के हमको विरासत में ये ड्रिंक मिला है इस रूप में इसको बेचा जाएगा तो इसको बनाने वाली जो कम्यूनिटीज है वो इससे द अध्याप्रदेश गवर्मेंट के ट्राइबल आउट्रीच प्रोग्रेम के इंतरगर। अध्याप्रेम के कारिकरम किये जाते हैं। उनको याद रख सके आने वाली पीडियां इस वज़ा से ये कदम जो है वो सरकार उठा रही है। संगर्ष किया, आम्ड रेवलिशन किया, क्यूंकि अंग्रेजी पॉलिसी जो थी वो डिस्क्रीमिनेटरी थी, वो एक्स्प्लोइटेटिव थी, वो सरासार इंजस्टिस था। तो इन्हों ने अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ एक संगर्ष जो है, लंबा संगर्ष करी, बारा साल का संगर्ष करा, अंग्रेजों की तिजोरियों को इन्होंने कैप्चर करके, भारती ये लोगों तक, भारत के आम आदमियों तक जो एक कॉमन मैन था, उसको मदद करी, उस खजाने से तो इस तरीके से इस वज़ा से इनको इंडियन रॉबिन हूट के नाम से जाना जाता है और अब आदिवासी समुदायों के और भारत के इस नायक के नाम पर railway station जो है वो इन दौर में बनेगा तो ये एक important article है इसके विशे में हम लोग बात कर रहे है तो ब्रिटिश सरकार अंग्रेजी हुकूमत के खजाने को लूट कर गरीबों में मांटा करते थे ये तांतिया भिल जो है तांतिया मामा जिस नाम से जाना जाता है तो इस वज़ा से इनको इंडियन रॉबिन हूट कहा जाता है और इन ही को स्मरन करते हुए इन ही की याद में ये railway station का नाम पतला जाएगा I hope हमको विस्तार से ये article समझ में आया है अगर आप लोग मध्यपरदेश state exams के लिए प्रेपेर कर रहे हैं आपके लिए बहतर इन smart courses study IQ पे available है इन courses के मदद से आप अपनी preparation को बहुत बहतर बनाता है Thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care, jahind